आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत बहुत फेमस और सबकी पसंदीदा anarsa mithai. तो anarsa किस तरह से हलवाई इतना टेस्टी बनाते हैं वही सीक्रेट मैं आपको बताऊंगी। ना टूटेंगे ना ही बिखरेंगे, बहुत ही इजी तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड बनाते हैं। तो हमें एक बाउल ले लेना है, उसमें हम ले लेते हैं एक कप चावल का आटा। तो फ्रेंड देखिए मैंने चावल का आटा ले लिया है। एक बाउल, जिस बाउल से आप ले सकते हैं। अब जो फ्रेंड जो सबको शिकायत रहती है कि हमारे anarsa टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, लेना है एक चौथाई कप गेहूं का आटा। तो इससे आपके anarsa ना टूटेंगे ना बिखरेंगे। बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड आप इसे ज़रूर डालिएगा, यकीन मानिए आपकी anarsa की मिठाई बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब हमें कर देना है अच्छे से मिक्स। देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम कढ़ाई चढ़ा लेते हैं, गैस ऑन कर देंगे। तो इसमें हम डालेंगे फ्रेंड उसी बाउल से डेढ़ कटोरी पानी। तो जितना हम चावल का आटा लिए हैं उतना ही हम पानी डालेंगे फ्रेंड्स। तो डेढ़ कटोरी मैंने पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे मीठे के अनुसार, तो मैंने यहाँ पर छः चम्मच शक्कर डाला है। अगर यही मेजरमेंट से आप बनाएंगे फिर तो बहुत ही टेस्टी आपकी मिठाई बनकर तैयार होगी। और अगर आपको और ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप चीनी और कर सकते हैं। मैंने मीडियम बनाया था। अच्छे से हमें कर देना है मिक्स। जब थोड़े से बॉयल आने लगे तो अब इसमें हम चावल के आटे जो अच्छे से मिक्स करके रखे हैं उसे हम थोड़ा-थोड़ा डालते हुए अच्छे से मिलाएंगे। तो एक साथ हमें नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा डालते हुए देखिए इस तरह अच्छे से चलाते रहना है। तो लगातार चलाते रहेंगे तो इसमें गांठें जल्दी नहीं पड़ेंगी। इस तरह देखिए लगातार चलाते रहिए तो अच्छे से ये मिक्स भी हो जाएगा। बहुत ही अच्छा कंसिस्टेंसी तैयार हो जाता है। तो देखिए इस तरह अच्छे से मिक्स करते हुए अब इसे हम चलाएंगे। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रख दिया है। अच्छे से मिक्स करते रहिए। तो दो तीन मिनट में अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह का बाइंडिंग तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल या देसी घी, आप कोई भी डाल सकते हैं। तो इसमें दो चम्मच डाल दीजिएगा। अब डालने के बाद अब हमें इसे करना है अच्छे से मिक्स। तो इस तरह देखिए लगातार चला। तो ज़्यादा हमें ऑयल नहीं डालना है फिर, वरना इसकी बाइंडिंग अच्छे से तैयार नहीं होगी। अब हम गैस को बंद कर लेते हैं। अब इसे कोई भी बाउल या थाली में निकाल लेते हैं। तो देखिए इस तरह निकाल लीजिए।
अब निकालने के बाद फ्रेंड इसे हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें ठंडा नहीं करना है, लगभग थोड़ा सा। तो देखिए मैंने 10 मिनट के लिए रख दिया था, अब ये थोड़े से ठंडे हो चुके हैं। तो इतना ठंडा हो जाना चाहिए ताकि हम हाथों से इसे अच्छे से गूँथ सकें। तो देख सकते हैं अच्छे से अब इसे हमें करना है मिक्स। तो लगातार इस तरह देखिए हम मिक्स करते रहेंगे फ्रेंड्स, तो बहुत ही अच्छा बाइंडिंग तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा थोड़ा पानी। तो हमें दूध नहीं डालना है। दूध डालने से क्या होता है कि हमारे ज़्यादा दिन तक anarsa की मिठाई टिक नहीं पाते। तो आप पानी से अच्छे से गूँथ लीजिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। तो देखिए इस तरह अच्छे से गूँथते हुए इसका डो हम एकदम अच्छे से तैयार कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देख सकते हैं लगातार मैंने इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से गूँथ लिया है। तो इसका बाइंडिंग देख सकते हैं, अब ये क्रैक्स नहीं आएंगे। तो देखिए मैं हाथ से दिखा रही हूँ आपको, तो देख सकते हैं इस तरह का कंसिस्टेंसी होना चाहिए। अब हमारा डो तैयार हो गया है फिर। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप कोई भी शेप में, anarsa की मिठाई की शेप में जो भी आपको बड़ा छोटा लेना हो तो अपने तरीके से आप ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह बॉल्स ले लिया है। मैंने छोटा-छोटा anarsa बनाया था फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग दिखते हैं। अब हमने ले लिया है सफ़ेद तिल। तो सफ़ेद तिल से हमारी फेमस बिहार की anarsa की मिठाई बहुत ही टेम्पटिंग तैयार होती है। तो आप तिल ज़रूर उपयोग कीजिएगा। तो देखिए अब इस तरह हमें प्रेस करना है। तो दूसरे साइड भी इसी तरह हम प्रेस कर लेंगे। साइड साइड हमें तिल थोड़ा अच्छे से लगा लेते हैं। इससे मिठाई का लुक बहुत ही टेस्टी और चेंजिंग हो जाता है। आप चाहें तो खसखस भी डाल सकते हैं, लेकिन तिल डालने से काफ़ी अच्छे दिखते हैं। तो देखिए इस तरह अच्छे से मैंने इसमें डाल दिया है। तो देख सकते हैं हमारी anarsa की मिठाई तैयार हो गई है। इसको हम प्लेट में रख देते हैं। तो इसी तरह फ्रेंड हम दूसरा बना लेंगे। तो मैं दोबारा भी आपको दिखा दे रही हूँ। तो इस तरह आप बॉल्स ले लीजिए। तो इसे रोल करने के बाद इसे हाथों से तिल के ऊपर प्रेस कीजिएगा। तो देखिए हमारे बॉल्स तैयार हो गए हैं। अब इसे हम हाथों से प्रेस करेंगे। तो इस तरह रख कर आप प्रेस कर दीजिए। तो अच्छे से तिल इसमें अच्छे से पकड़ लेती है। अब बहुत ही अच्छी हमारी anarsa की मिठाई तैयार हो जाती है। अब इस तरह साइड साइड लगा के हाथों से थोड़ा सा हम फ्लैट कर लेंगे। तो देख सकते हैं इसलिए बनकर तैयार हो गई है। अब मैं एक दूसरा तरीका ही बता रही हूँ फ्रेंड, anarsa की गोली, वो भी बहुत ही अच्छी लगती है और देखने में उसका लुक काफ़ी टेस्टी लगता है। तो देखिए इस तरह आप आटा ले लीजिए थोड़ा सा। लेने के बाद इसका हम रोल तैयार कर लेते हैं। रोल तैयार करने के बाद अब इसे चक्कू से काट लीजिए। तो इससे आपका एक मेजरमेंट का बनेगा। इस तरह आप काट लीजिए जितना आपको बड़ा छोटा लोई लेना हो। देखिए इस तरह मैंने काट लिया है फ्रेंड। अब इसका हम रोल तैयार कर लेते हैं। तो छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। देखिए कितने अच्छे बॉल्स बने हैं, क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं हैं। तो आप इस रेसिपी को जैसा मैंने बताया है फ्रेंड उसी तरह आप बनाइएगा तो आपके रेसिपी काफ़ी टेस्टी बनेगी anarsa की मिठाई। इसे हम देखिए अच्छे से बाइंडिंग में तरह दबा देते हैं।
अच्छे से हम दबाते हुए फ्रेंड देखिए इसमें मिक्स कर लेंगे। तो हमारे देखिए तिल के लड्डू जैसे तैयार हो गए हैं। तो ये anarsa की गोली है फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस तरह भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तो बच्चों को तो काफ़ी पसंद आएंगे। तो इस तरह देखिए मैंने सबको तैयार कर लिया है। तो देख सकते हैं anarsa की गोली कितने टेम्पटिंग दिख रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए कितने झटपट से मैंने इसे बना कर रेडी कर लिया है। आप आसानी से इसे घर पर बना सकते हैं, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आएंगे। तो आप एक बार इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई मैंने तेल रख दिया है। जब तेल हमारा मीडियम फ्लेम पे गर्म हो जाए तभी हम इसमें anarsa डालेंगे, क्योंकि अगर ज़्यादा हाई फ्लेम पे हो जाएगा तभी भी जल जाएंगे तो अंदर से कच्चे रह जाते हैं। और लो फ्लेम पे बिल्कुल मत डालिएगा, क्योंकि इसमें तेल बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाएंगे। अब इसे हमें डाल देना है। तो देख सकते हैं आप इसमें जितना भी पाँच से छः जितना आए उतना डाल सकते हैं। अब इसे हमें टच नहीं करना है, ये दो से तीन मिनट बाद ऑटोमेटिक ये ऊपर आ जाते हैं। देखिए फुले फुले anarsa काफ़ी अच्छे से तैयार हो गए हैं। अलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो देख सकते हैं कितने अच्छे फ्राई हो गए हैं। तो लगभग चार से पाँच मिनट का समय लगता है इसे फ्राई होने में। तो आप मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई कीजिएगा तो अंदर से भी काफ़ी टेस्टी बन जाते हैं और बिल्कुल कच्चे नहीं रहेंगे। तो अब मैं बॉल्स डाल के दिखा रही हूँ फ्रेंड। तो बॉल्स में भी आपको मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। इस तरह जितना भी इसमें बॉल्स आ सके आप डाल दीजिए। तो देखिए इसे डालने के बाद अब इसे एक से दो मिनट बाद इसे अलटते पलटते हुए हमें इसे गोल्डन ब्राउन तक अच्छे से बना लेना है। देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो इसी तरह आपको सबको बना कर तैयार कर लेना है फ्रेंड। बहुत ही टेस्टी हमारे anarsa की मिठाई बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड वीडियो आपको कैसा लग रहा होगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देखिए मैंने तैयार कर लिया है, कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं, बहुत ही टेस्टी हमारे anarsa की मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो झटपट से फ्रेंड देखिए मैंने बना लिया है। आप इसे बिहार की फेमस anarsa की मिठाई कह सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह बनाने के लिए फ्रेंड जैसा मैंने बताया है सेम उसी तरीके से आप बनाइए और बनाइए, सबको खिलाइए, एंजॉय कीजिए। बहुत ही टेस्टी हमारे anarsa की मिठाई तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। मैं इसे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। तो इस तरह बनाइए फ्रेंड। इन वीडियो कैसा लग रहा हो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो करिए लाइक, मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि इसी तरह मैं आपके लिए नए नए वीडियो लाते रहूं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friend, take care, thanks for watching, bye bye.